पहाडों पर चल रही बर्वारी ने दिल्ली एंसियार समेथ उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में ठंड बड़ा दी हैं बारती मौसम विग्यान विवाक की माने तो ठंड में आने वाले दिनों में और इजाफा होगा पहाडों पर हो रही बर्वारी के चलते अगले कुछ दिनों में नियुनतम और अधिक्तम दोनों ही ताफमान में गिरावट दर्च की जाएगी उधर मौसम विबाग के पुर्वनुवान के नुसार सोम बार सुबा से ही आस्मान साफ और तेज धुप निकली भी है इससे पहले सोमबार सुबाद 6 बजे से पहले दिल्ली NCR में कोहरा भी रहा मौसम विबाग के मताबिक अधिक्तम ताफमान 27 और यूंतम ताफमान 10 गिवी सेल्सियस रहने की संभावना है कुल मिलाकर आने वाले दिनों में ठंड का कहर और बढ़ेगा हो सकता है कि दिसंबर के पहले सपता तक शीत लहपी दस्तक दे दे गौर तलब है कि मौसम विबाग की और से पहले ही पुर्वनवान जताय जा चुका है कि अगले सपता जम्मो कश्मीर में मौसम करवट ले सकता है इसके तहट कश्मीर में वर्फारी होने की संभावना है इसके साथ ही जम्मो में भी बारिश होने की संभावना बन रही है ऐसे में मौसम साफ रहने के बावजूद इमाचल प्रदेश में और ठंड बढ़ेगी इस बार संदी लंबी चलेगी क्योंकि ठंड समय से पहले पढ़नी आरम हो चुकी है वही इस से पहले रवीवार की सुवा इस सीजन की सबसे ठंड रही अधिक्तम ताफमान समाने स्तर पर 28.1 डिगरी सेल्सियस जबकि नियुमतम ताफमान समाने से 3 डिगरी कम 10.1 डिगरी सेल्सियस दर्ज किया लिया ये इस सीजन में अभी तक का सबसे कम नियुमतम ताफमान रहा हवा में नमीका स्तर 31-93 प्रतिशत रहा मौसमी भाकी माने तो तापमान में अब लगातार गिरावट होई दो-तीन दिनों में ही अधिक्तम तापमान 24 जबके निमतम 9 डिगरी बल आ सकता है उथर रविवार को सफदरजंग और पालम दोनों एरपोर्टों पर हवा की गती 5-7 किलूमिटर प्रती घंटे तक की रही बाद में हवा की रफ़तार धीमी हो गई दिर्शिता कस्तर भी बहतर रहा इंदिरा गांधी अंतराश्टी हवाई अड़े पर दिर्शिता कस्तर 1500-200 मीटर और सफदरजंग हवाई अड़े पर 1500-1500 मीटर तक था